Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. TGT PGT MCQ test seven में आप सभी लोगों का स्वागत है। सभी लोगों को हर क्वेश्चन में, हर प्रश्न में थोड़ा सा समय दिया जाएगा ताकि वे उत्तर आसानी से दे सकें। तो चलिए शुरू करते हैं।
पहला क्वेश्चन है, हाथी का दंत विन्यास होता है। इसमें से चार ऑप्शन दिए गए हैं। हाथी का दंत सूत्र क्या होता है ये बताना है। टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था।
जल्दी से सोचिए और इसका उत्तर दीजिए कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा।
इसका आंसर होगा पहला, हाथी का दंत सूत्र एक जीरो जीरो तीन बटे जीरो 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 तीन होता है। तो कुछ स्तनधारियों के दंत सूत्र दिखाते हैं और उनको डिटेल से बताते हैं। पहला है मानव। मानव में चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं। कृंतक यानी इंसीजर, रदनक यानी कैनाइंस, अग्रचवर्णक यानी प्रीमोलर्स, चवर्णक मोलर्स। तो देखिए इसमें सूत्र में लिखा गया है दो, यानी ऊपरी जबड़े में चार, इसमें हाफ करके लिखा गया है, तो ऊपरी जबड़े में चार कृंतक दांत होंगे यानी इंसीजर होंगे। फिर लिखा गया है एक, तो ऊपरी जबड़े में दो रदनक दांत होंगे, ऊपरी जबड़े में, और उतने ही निचले जबड़े में भी होते हैं। दो रदनक दांत ऊपरी जबड़े में यानी कैनाइंस होंगे। फिर लिखा है दो, तो दो का मतलब हुआ चार, यानी ऊपरी जबड़े में चार और निचले जबड़े में भी चार अग्रचर्वणक या प्रीमोलर्स पाए जाते हैं। और इसी तरह से फिर लास्ट में लिखा हुआ तीन बटे तीन, यानी ऊपरी जबड़े में छह होते हैं और निचले जबड़े में छह मोलर्स दांत होते हैं, चवर्णक या मोलर्स। तो कुल मिलाकर के मनुष्य का अगर दंत सूत्र 16 के हिसाब से बताया जाए तो चार दो चार छह बटे चार दो चार छह होगा। इस तरह से कुल बत्तीस दांत हो जाएंगे, यानी आठ कृंतक दांत पाए जाते हैं, चार रदनक, आठ अग्रचवर्णक और बारह चवर्णक। ये मनुष्य का दंत सूत्र हो जाएगा। और इसके बाद हाथी का दिया गया है, कुल मिलाकर के हाथी में चौदह दांत पाए जाते हैं। इसके बाद गाय, भेड़ एवं बकरी का दिया गया है, बत्तीस दांत होते हैं। ऐसे ही खरगोश में दिया गया है अट्ठाईस दांत होते हैं। और इसी प्रकार से कुत्ता में दिया गया है बयालीस दांत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ी ग्रास नली पाई जाती है। सबसे बड़ी ग्रास नली किसमें पाई जाती है? कुत्ता, मछली, मेढक, जिराफ, गौरैया। पीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर क्या होगा जल्दी से सोचकर बताइए कि सबसे बड़ी ग्रास नली पाई जाती है किसमें।
आंसर सही होगा सी, जिराफ में सबसे बड़ी ग्रास नली पाई जाती है। यानी असोफेगस जो होता है ये जिराफ में सबसे बड़ा होता है। और जिराफ का वैज्ञानिक नाम अगर पूछा जाए तो क्या बताएंगे? जिराफ का वैज्ञानिक नाम
जिराफा कैमेलोपार्डेलिस होता है।
और यह अफ्रीका के जंगलों में पाया जाता है और शाकाहारी पशु होता है, शाकाहारी पशु है। यह स्थलीय जंतुओं में सबसे ऊंचा तथा जुगाली करने वाला सबसे बड़ा जीव होता है और यह मुख्यतः अपनी लंबी गर्दन के लिए प्रसिद्ध है या कह लीजिए कि जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिराफ में ग्रीवा कशेरुकाओं की संख्या होती है। जिराफ में जो ग्रीवा कशेरुकाएं होती हैं उनकी संख्या कितनी होती है? तो इसका ऑप्शन क्या सही होगा जल्दी से सोचिए और बताइए। पीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा बी, जिराफ में ग्रीवा कशेरुकाओं की संख्या सात होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तनधारी जंतु जो अंडे देता है। इसमें से ऐसे स्तनधारी जंतु का नाम बताना है जो अंडे देता है। ये क्वेश्चन पीजीटी में दो बार पूछा गया, 2010 में और 2013 में। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्तनधारी जंतु अंडे देता है कौन?
चलिए जल्दी से बताइए आप लोग कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा।
तो इसका आंसर होगा C, duckbilled platypus. Next question है, निम्न में से कौन अंडा देने वाला स्तनी है? अंडा देने वाले स्तनी का नाम बताना है।
जल्दी से सोचिए और बताइए कि इसमें से कौन सा आंसर सही होगा। और यदि वीडियो को अभी तक लाइक ना किया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा।
इसका आंसर होगा बी, प्लेटिपस अंडा देने वाला स्तनी होता है। फिर देखिए इसी क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया है कि कौन सा प्राणी अंडा देने वाला स्तनधारी है। वहां पर स्तनी कहा गया था, चाहे स्तनी कहो चाहे स्तनधारी कहो चाहे मैमल्स कहो, तो स्तनधारी पूछा गया तब भी वही होगा, लेकिन इसमें ऑप्शन कौन सा सही होगा?
तब तक आप लोग आंसर सोच रहे हैं तब तक आप लोगों को बता दें कि यदि वीडियो को शेयर ना किया हो तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए और वीडियो को लाइक भी करिए।
तो इसमें ऑप्शन सही है टेकीग्लॉसस, क्योंकि वो ऑप्शन है नहीं इसलिए इसमें टेकीग्लॉसस सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवजात बच्चे अंधे, बहरे और बाल विहीन होते हैं। इसमें से किसके नवजात बच्चे अंधे, बहरे और बाल विहीन होते हैं?
तो चलिए जल्दी से बताइए आप लोग कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा।
पीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, खरगोश में नवजात जो बच्चे होते हैं वो अंधे, बहरे और बाल विहीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कशेरुकी जंतुओं में कितने जोड़ी उपांग होते हैं? जो कशेरुकी जंतु होते हैं, रीढ़ की हड्डी वाले जंतु होते हैं, उनमें कितने जोड़ी उपांग पाए जाते हैं?
जल्दी से सोचिए और बताइए कि इसमें से कौन सा आंसर सही होगा।
यह क्वेश्चन पीजीटी 2009 में पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी, अलग अलग जातियों में अलग अलग पाए जाते हैं, सभी में एक ही जितने नहीं पाए जाते हैं। बता दें कि कशेरुकी जंतु यानी वर्टिब्रेट्स जंतु कहा जाता है इनको, और वर्टिब्रेट्स में आदर्श रूप से दो जोड़ी उपांग पाए जाते हैं, दो जोड़ी अगर आदर्श रूप से देखा जाए। ये कुछ जातियों में कम भी होते हैं और कुछ में अनुपस्थित भी होते हैं, यानी नहीं भी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमनियोटा समुदाय में सम्मिलित है। एमनियोटा समुदाय में क्या सम्मिलित है?
चलिए जल्दी से बताइए आप लोग कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा।
होगा इसका आंसर होगा सी, सरीसृप, पक्षी एवं स्तनधारी एमनियोटा समुदाय में सम्मिलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी झिल्ली विकासशील भ्रूण को शुष्कता से बचाती है? तो जो एमनियोटिक तरल पदार्थ होता है वही बचाता है, लेकिन इसमें वो ऑप्शन तो दिया नहीं गया है।
तो जल्दी से सोचिए और इसका उत्तर दीजिए कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा।
तो इसमें ऑप्शन सही होगा उल्ब। उल्ब को ही एमनियोटिक तरल पदार्थ कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिप्पोपोटामस पाया जाता है अमेरिका में, अफ्रीका में, एशिया में, ऑस्ट्रेलिया में।
जल्दी से सोचिए और बताइए कि इसमें से कौन सा आंसर सही होगा।
आंसर होगा बी, अफ्रीका में हिप्पोपोटामस पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राइमेट्स में सम्मिलित है। प्राइमेट्स में क्या सम्मिलित है? चार ऑप्शन आप लोग के सामने दिए गए हैं।
जल्दी से सोचिए और इसका उत्तर दीजिए कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा।
ऑप्शन सही होगा डी, लोरिस, लीमर्स, टर्सियर्स, बंदर, कपि और मानव, ये सभी प्राइमेट्स में सम्मिलित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काउपर ग्रंथि होती है इसमें।
जल्दी से सोचिए और बताइए कि इसमें से कौन सा आंसर सही होगा।
आंसर होगा डी, खरगोश में काउपर ग्रंथि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसमें जलीय जीवन अनुकूलन द्वितीयक होता है? किसमें जलीय जीवन अनुकूलन द्वितीयक होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से एक ऑप्शन सही है।
और इसका उत्तर दीजिए कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा।
वो ऑप्शन है डी, उपरोक्त सभी में। उपरोक्त सभी यानी व्हेल में, सील में और पोरपोआइसिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृक्क निवाहिका तंत्र अनुपस्थित होता है। वृक्क निवाहिका तंत्र अनुपस्थित होता है किसमें? मेढक में, शशक में, छिपकली में, सरीसृप में। तो इसका आंसर होगा बी, शशक में। बता दें कि वृक्क निर्वाहिका तंत्र यानी रेनल पोर्टल सिस्टम जो होता है ये मत्स्य व उभयचर में पूर्ण रूप से विकसित होता है। सरीसृप जो होता है इसमें अल्प विकसित होता है और स्तनधारी में अनुपस्थित होता है, होता ही नहीं है। इसीलिए इसमें विकल्प कौन सा सही होगा? बी, शशक में।
कौन सी प्रोटीन मनुष्य के शरीर में प्रचुर मात्रा में पाई जाती है? इनमें से ऐसी कौन सी प्रोटीन है जो मनुष्य के शरीर में प्रचुर मात्रा में यानी बहुत अधिक मात्रा में पाई जाती है? जल्दी से सोचिए और बताइए कि इसमें से कौन सा आंसर सही होगा। और यदि वीडियो को अभी तक लाइक ना किया हो तो लाइक कर दीजिए। तो इसका आंसर होगा सी, कोलेजन प्रोटीन मनुष्य के शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। आपको बता दें कि यह प्रोटीन अंतराकोशिकीय या अंग्रेजी में कहें तो इंटरसेलुलर आधारभूत पदार्थ का निर्माण करती है और अस्थियों, टेंडन्स, लिगामेंट्स, संयोजी ऊतकों आदि में प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड्डियों से जुड़ी हुई सारी पेशियां होती हैं। मतलब ऐसी पेशियां जो हड्डियों से जुड़ी हुई होती हैं क्या कहलाती हैं? इसीलिए प्रश्न में कहा गया है कि हड्डियों से जुड़ी हुई सारी पेशियां होती हैं, क्या होती हैं? टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, चार ऑप्शन दिए गए हैं। जब तक आप लोग आंसर सोच रहे हैं तब तक आप लोगों को बता दें कि यदि वीडियो को शेयर ना किया हो तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए। इसमें से ऑप्शन सही होगा डी, केवल रेखित पेशी होती है, यानी हड्डी से जुड़ी हुई सारी पेशियां रेखित पेशियां होती हैं। कि जंतुओं में तीन प्रकार की पेशियां पाई जाती हैं, रेखित, अरेखित और हृदय पेशियां। इनमें केवल रेखित पेशियां ही अस्थियों से या बोन्स से जुड़ती हैं और अरेखित पेशियां कभी भी अस्थियों से नहीं जुड़ती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राणी कोशिकाओं में निम्न में से कौन सा अंतराकोशिकीय संधि का प्रकार है? बताना है कौन सा अंतराकोशिकीय संधि का प्रकार है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा?
इसका आंसर सही होगा सी, बंधकाय। अब ये बंधकाय क्या है? तो बंधकाय दो जंतु कोशिकाओं के बीच उपस्थित डिस्क के आकार की संरचना होती है। दो जंतु कोशिकाएं जो होती हैं उन दो कोशिकाओं के बीच में एक डिस्क के आकार की संरचना को बंधकाय बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्वचा में एपिडर्मिस की सबसे आंतरिक सतह है। त्वचा जो होती है उसमें एपिडर्मिस की सबसे आंतरिक सतह कौन सी होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं।
तो जल्दी से सोचिए और इसका उत्तर दीजिए कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा।
इसका आंसर होगा B, stratum Malpighi. Stratum Malpighi. Next question है, कला गहन से भरा हुआ तरल कहलाता है। कला गहन से भरा हुआ तरल क्या कहलाता है? टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था। चार ऑप्शन दिए गए हैं।
जल्दी से सोचिए और बताइए कि इसमें से कौन सा आंसर सही होगा। और यदि वीडियो को अभी तक लाइक ना किया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा।
इसमें से ऑप्शन सही होगा डी, इंडोलिम्फ कहलाता है। इंडोलिम्फ। और क्रिएटिन फास्फेट मिलता है। क्रिएटिन फास्फेट किसमें मिलता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं।
तो जल्दी से सोचिए और इसका उत्तर दीजिए कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा।
इसमें से ऑप्शन सही होगा सी, पेशीय ऊतक में क्रिएटिन फास्फेट मिलता है। जो पेशीय ऊतक होता है इसमें क्रिएटिन फास्फेट पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेशी संकुचन की क्रियात्मक इकाई है। पेशीय संकुचन की क्रियात्मक इकाई को बताना है। टीजीटी 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था।
जल्दी से सोचिए और बताइए कि इसमें से कौन सा आंसर सही होगा।
इसका आंसर होगा सी, सार्कोमियर। पेशी संकुचन की क्रियात्मक इकाई सार्कोमियर होती है और ये मायोफाइब्रिल के आकुंचन तथा शिथिलन के लिए उत्तरदायी होती है, यानी मायोफाइब्रिल को आकुंचित करवाती है और शिथिलित भी करवाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी अस्थि में हैवर्सियन तंत्रिकाएं पाई जाती हैं? किसकी अस्थि में हैवर्सियन तंत्रिकाएं पाई जाती हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, मेढक, सरीसृप, पक्षी, स्तनधारी।
जल्दी से सोचिए और इसका उत्तर दीजिए कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा।
आंसर सही होगा डी, स्तनधारी में, यानी स्तनधारी की अस्थि में हैवर्सियन तंत्र पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैवर्सियन विशाखाएं होती हैं या हैवर्सियन कैनालें होती हैं, उसी पर आधारित है हैवर्सियन शाखाओं पर। तो उपास्थि, त्वचा, अस्थियां, हृदय। टीजीटी 2004 में पूछा गया था प्रश्न।
तो आप लोग आंसर सोच रहे हैं तब तक आप लोगों को बता दें कि यदि वीडियो को शेयर ना किया हो तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए।
तो आंसर सही होगा सी, अस्थियों में हैवर्सियन कैनालें होती हैं। आपको बता दें कि प्रत्येक हैवर्सियन कैनाल में एक धमनी, एक सिरा, एक लसीका वाहिनी और एक तंत्रिका होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैवर्सियन व्यवस्था हड्डियों का एक प्रमुख लक्षण है। मेढक की, मुर्गे की, खरगोश की, वैरेनस की, किसकी होगी? चलिए जल्दी से बताइए आप लोग कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा।
तो आंसर सही होगा सी, हैवर्सियन व्यवस्था हड्डियों का किसका प्रमुख लक्षण होगा? खरगोश की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीत अस्थिमज्जा का कार्य है। पीत अस्थिमज्जा का क्या कार्य होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन सही होगा? टीजीटी 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था।
तो जल्दी से सोचिए और इसका उत्तर दीजिए कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा।
इसका आंसर होगा डी, वसा संग्रहण। पीत अस्थिमज्जा का कार्य क्या है? वसा को संग्रहित करना। और आपको बता दें कि अस्थिमज्जा दो प्रकार की होती है, नंबर एक लाल अस्थिमज्जा और नंबर दो पीत अस्थिमज्जा। कितने प्रकार की हुई बोन मैरो? दो प्रकार की, लाल अस्थिमज्जा और पीत अस्थिमज्जा। लाल अस्थिमज्जा का प्रमुख कार्य लाल रुधिर कणिकाओं का निर्माण करना या आरबीसी का निर्माण करना होता है, जबकि जो पीत अस्थिमज्जा होती है इसका कार्य वसा का संग्रहण करना होता है या वसा को इकट्ठा करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वोकमैन नलिकाएं जुड़ी होती हैं। वोकमैन नलिकाएं किससे जुड़ी होती हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा सी, हैवर्सियन नलिका से वोकमैन नलिकाएं जुड़ी होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्रोमियन प्रवर्ध भाग है। एक्रोमियन प्रवर्ध किसका भाग है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये क्वेश्चन टीजीटी 2011 में पूछा गया था कि एक्रोमियन प्रवर्ध किसका भाग होता है।
तक आप लोग आंसर सोच रहे हैं तब तक आप लोगों को बता दें कि यदि वीडियो को शेयर ना किया हो तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए।
आंसर सही होगा सी, स्कैपुला अस्थि का भाग होता है। आपको बता दें कि एक्रोमियन प्रवर्ध स्कैपुला अस्थि का भाग है और इसके ठीक नीचे की ओर ग्लिनाइड गुहा नामक एक गहरा गर्त होता है, गहरा गड्ढा होता है। उस गड्ढे का नाम क्या है? ग्लिनाइड गुहा, जिसमें ह्यूमरस का सिरा धंसा रहता है। किसी भी अस्थि या हड्डी का डिटेल से जानकारी अगर आप चाहते हैं तो मेरे चैनल में सभी हड्डी के वीडियो अपलोडेड हैं, अलग-अलग मैंने अपलोड कर रखे हैं, आप लोग जाकर के चैनल से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव में कपाल बना होता है, यानी मानव में जो क्रेनियम होता है वो कैसे बना होता है, किन किन चीजों से मिलकर बना होता है?
चलिए जल्दी से बताइए आप लोग कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा।
इसमें ऑप्शन सही होगा सी, आठ अस्थियां, दो युग्मित, चार अयुग्मित, इनसे मिलकर बना होता है। अधिक जानकारी के लिए आप मेरे चैनल से कपाल का वीडियो देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के दाहिने हाथ में अस्थियों की कुल संख्या कितनी होती है? मनुष्य का जो दाहिना हाथ होता है उसमें कितनी अस्थियां पाई जाती हैं?
इसे सोचिए और इसका उत्तर दीजिए कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा।
आंसर होगा बी, तीस अस्थियां पाई जाती हैं। अगर आप लोग इन सब के बारे में डिटेल से जानकारी चाहते हैं तो हाथ की हड्डियां अलग, पैर की हड्डियां अलग, सब वीडियो अपलोडेड हैं, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के कपाल में हड्डियों की कुल संख्या है। मनुष्य का जो कपाल होता है उसमें हड्डियों की कुल संख्या कितनी होती है?
इसे सोचिए और बताइए कि इसमें से कौन सा आंसर सही होगा। और यदि वीडियो को अभी तक लाइक ना किया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा।
इसका आंसर होगा सी, उनतीस हड्डियां पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सत्य है? कौन सत्य है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो आपको बता दें कि इसमें आंसर सही होगा बी, कंकाल मध्य स्तरीय है। प्रश्न में कहा गया था कि कौन सा सत्य है, तो ये सत्य है, कंकाल मध्य स्तरीय होता है, जबकि जो मस्तिष्क है या अन्य तंत्रिका ऊतक होते हैं वो बाह्य स्तरीय होते हैं, एक्टोडर्मल होते हैं। और जो यकृत है, तीसरा वाला ऑप्शन, यकृत अंतः स्तरीय होता है, जबकि इसमें बाह्य स्तरीय लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मस्तिष्क की उत्पत्ति किससे होती है? एंडोडर्म, मीसोडर्म, एक्टोडर्म, एक्टोमीसोडर्म। मस्तिष्क की उत्पत्ति किससे होती है?
चलिए जल्दी से बताइए आप लोग कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा।
ये पीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, मस्तिष्क की उत्पत्ति एक्टोडर्म से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कशेरुकी नेत्र का लेंस एवं मूर्तिपटल विकसित होते हैं। कशेरुकी जो नेत्र होता है उसका लेंस और मूर्तिपटल किससे विकसित होते हैं? था इसका आंसर होगा पहला, केवल एक्टोडर्म से विकसित होते हैं, केवल एक्टोडर्म से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परानिस्यंदन होता है, परानिस्यंदन होता है किसमें? चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2002 में क्वेश्चन पूछा गया था।
तो चलिए जल्दी से बताइए आप लोग कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा।
इसका आंसर होगा पहला, परानिस्यंदन रुधिर कोशिकाओं में होता है। आपको बता दें, जो हमारी किडनी होती है, किडनी में जो नेफ्रॉन होता है, नेफ्रॉन के ग्लोमेरुलस भाग में परानिस्यंदन की क्रिया होती है और ग्लोमेरुलस भाग रुधिर कोशिकाओं से बना एक जाल होता है, एक नेटवर्क होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कशेरुक ऊतक कोलेजन का अति उत्तम स्रोत है? कोलेजन का अति उत्तम स्रोत कौन है? यकृत, पेशी, कंडरा, तंत्रिका। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से एक ऑप्शन बताना है कि कशेरुक ऊतक कोलेजन का अति उत्तम स्रोत कौन होगा। इसका आंसर होगा सी, कंडरा। आपको बता दें कि कोलेजन मानव शरीर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला प्रोटीन है। जो कोलेजन है ये क्या है? प्रोटीन है। और कंडरा एक प्रकार का संयोजी ऊतक है। जो टेंडन है या कंडरा है ये एक प्रकार का संयोजी ऊतक होता है जो अधिकांश रूप से श्वेत रेशेदार संयोजी ऊतक के बंडलों से बनता है। यदि आप लोग संयोजी ऊतक के बारे में वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल में अपलोडेड है, देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्यूबरकुलर तथा कैपिटुलर सिरे भाग होते हैं। ट्यूबरकुलर और कैपिटुलर सिरे भाग होते हैं। इसका आंसर होगा बी, पसलियों के भाग होते हैं। आपको बता दें कि एक पसली या रिब के दो भाग होते हैं। जो एक रिब होती है, पसली होती है, उसके दो भाग होते हैं, कशेरुक भाग यानी वर्टिब्रल पार्ट जो होता है और उरोस्थीय भाग यानी स्टर्नल पार्ट जो होता है। कशेरुक भाग लंबा होता है तथा अस्थीय होता है, यानी इसमें अस्थियां होती हैं और इसके दो सिरे होते हैं। दो सिरे कौन कौन से? ट्यूबरकुलर और कैपिटुलर। मनुष्य के मध्यकर्ण में अस्थियों का सही क्रम है। जो मध्यकर्ण होता है उसमें अस्थियों का सही क्रम क्या है बताना है।
तो चलिए जल्दी से बताइए आप लोग कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा।
इसमें से ऑप्शन सही होगा सी, एम आई एस। ये सही क्रम होता है। M for malleus, I for incus और एस फॉर स्टेपीज होता है। यानी स्तनधारी के जो मध्यकर्ण होता है, जो मिडिल ईयर होता है, उसमें मैलियस, इनकस और स्टेपीज नामक तीन हड्डियां पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तनी के मध्यकर्ण की हड्डियां निम्नलिखित में से किन हड्डियों से बनती हैं? जो मध्यकर्ण की हड्डियां होती हैं जो अभी मैंने आपको बताई, वह निम्नलिखित में से किन हड्डियों से बनती हैं?
जल्दी से सोचिए और बताइए कि इसमें से कौन सा आंसर सही होगा। और यदि वीडियो को अभी तक लाइक ना किया हो तो लाइक कर दीजिए।
तो इसका आंसर होगा डी, क्वाड्रेट, आर्टिकुलेट और हायोमैंडिबुलर। आपको बता दें कि जो इनकस हड्डी है ये क्वाड्रेट अस्थियों के रूपांतरण से बनती है, कि जो मैलियस हड्डी है ये आर्टिकुलर अस्थियों के रूपांतरण से बनती है, और जो स्टेपीज हड्डी है ये हायोमैंडिबुलर अस्थियों का रूपांतरण होती है, स्टेपीज हड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तनियों में पाई जाने वाली सबसे छोटी अस्थि है। स्तनियों में पाई जाने वाली सबसे छोटी अस्थि का नाम बताना है। तो चलिए जल्दी से बताइए आप लोग कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा। इसका आंसर होगा बी, स्टेपीज। स्तनियों में पाई जाने वाली सबसे छोटी अस्थि या सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज होती है। और अगर प्रश्न पूछा जाता कि मनुष्य में सबसे छोटी हड्डी कहाँ पाई जाती है, तो कान में पाई जाती है। उसका नाम क्या है? तो उसका नाम स्टेपीज होता है। यदि आप लोग कान पर वीडियो देखना चाहते हैं तो फुल वीडियो मेरे चैनल पर अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। टोटल जानकारी मैंने उसमें बताया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कशेरुकी नख व्युत्पन्न है। कशेरुकी नख व्युत्पन्न है पूछा गया है। जल्दी से सोचिए और इसका उत्तर दीजिए कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसमें से ऑप्शन सही होगा डी, कण स्तर के। कण स्तर के बताते चलें आपको कि शल्क, नख, सींग, बाल, पंख इत्यादि जो संरचनाएं होती हैं ये एपिडर्मिस के बाहरी स्तर अर्थात कण स्तर से व्युत्पन्न होती हैं। एपिडर्मिस के बाहरी स्तर को क्या कहते हैं? कण स्तर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तनियों में बाल किससे व्युत्पन्न संरचनाएं हैं या रचनाएं होती हैं? जो बाल होते हैं वे किससे व्युत्पन्न होते हैं? तो अभी मैंने आप लोगों को बताया है स्तनियों में बाल किससे होंगे। आंसर इसमें सही होगा सी, एपिडर्मिस से। जो कशेरुकी जंतु होते हैं, कशेरुकी जंतुओं में त्वचा के दो मुख्य स्तर होते हैं, एपिडर्मिस और डर्मिस। तो इनमें से जो एपिडर्मिस है उससे बाल व्युत्पन्न संरचनाएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आटोलिथ पाया जाता है। आटोलिथ आमाशय में, अंतःकर्ण में, अस्थिमज्जा में, यकृत में। आटोलिथ किसमें पाया जाता है? आंसर सही होगा बी, अंतःकर्ण में आटोलिथ पाया जाता है। आपको बता दें जो इंटरनल ईयर होता है, जो अंतःकर्ण है, अंतःकर्ण में इंडोलिम्फ में कैल्शियम कार्बोनेट के अनेक सूक्ष्म कण पाए जाते हैं, जो जिन्हें आटोकोनिया कहा जाता है या ऑटोकोनिया को ही ऑटोलिथ कहा जाता है और ये गुरुत्व व वेग वृद्धि के प्रति संवेदी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तन ग्रंथियां रूपांतरित हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? प्रश्न टीजीटी 2005 में पूछा गया था कि स्तन ग्रंथियां रूपांतरित हैं। आंसर सही होगा स्वेद ग्रंथियों की, यानी स्वेद ग्रंथियों की रूपांतरित स्तन ग्रंथियां होती हैं। तो स्वेद ग्रंथि के रूपांतरण से ही स्तन ग्रंथि का निर्माण होता है। स्वेद ग्रंथियां जो होती हैं उनका रूप का अंतर हो जाता है और वही स्तन ग्रंथियां बन जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तन ग्रंथियां परिवर्तित, और चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये क्वेश्चन टीजीटी 2003 में पूछा गया था। तक आप लोग आंसर सोच रहे हैं तब तक आप लोगों को बता दें कि यदि वीडियो को शेयर ना किया हो तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए और वीडियो को लाइक भी करिए।
इसका आंसर होगा डी, एपोक्राइन ग्रंथ। आपको बता दें कि स्तन ग्रंथियां एक प्रकार की रूपांतरित एपोक्राइन स्वेद ग्रंथियां होती हैं। जो स्तन ग्रंथियां होती हैं वो एक तरह से रूपांतरित एपोक्राइन स्वेद ग्रंथियां होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा जंतु ऊतक विसरण और निस्यंदन से संबंधित है? ऐसा कौन सा जंतु ऊतक है जो विसरण और निस्यंदन से संबंधित है? ऐसे ऊतक का नाम बताना है।
जल्दी से सोचिए और बताइए कि इसमें से कौन सा आंसर सही होगा।
आंसर होगा इसका ए, सरल शल्की उपकला ऊतक निस्यंदन और विसरण से संबंधित है। आपको बताते चलें कि सरल शल्की उपकला की कोशिकाएं तस्तरी या शल्क की तरह से चपटी, बहुभुजी और मोज़ेक टाइल्स की तरीके की होती हैं और इन्हें खंडजी उपकलाएं भी कहा जाता है। खंडजी उपकलाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लचीली उपास्थि दिखाई देती है। लचीली उपास्थि, इसका आंसर होगा बी, स्तनियों के कर्ण पल्लवों में लचीली उपास्थि दिखाई देती है। कर्ण पल्लव जो बाहर कान दिखाई देते हैं ये कर्ण पल्लव होते हैं। यदि आप लोग अस्थि और उपास्थि पर वीडियो देखना चाहते हैं, इसकी पूरी जानकारी चाहते हैं, तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपास्थि उत्पादित की जाती है इसके द्वारा। उपास्थि किसके द्वारा उत्पादित की जाती है? इसका आंसर होगा डी, कॉन्ड्रोब्लास्टों से, कॉन्ड्रोब्लास्टों के द्वारा उत्पादित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक रूप से एंटीबॉडी होता है। रासायनिक रूप से एंटीबॉडी होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन कौन सा सही होगा?
ऑप्शन सही होगा बी, प्रोटीन। रासायनिक रूप से एंटीबॉडी प्रोटीन होता है। क्वेश्चन है, लंबे समय तक कार्य करने में मांसपेशियां थक जाती हैं, मांसपेशियों के थकने के दौरान क्या बनता है?
तो जल्दी से सोचिए और इसका उत्तर दीजिए कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा।
इसे ऑप्शन सही होगा डी, लैक्टिक अम्ल बनता है। यानी लंबे समय तक कार्य करने से मांसपेशियां थक जाती हैं और यह मुख्यतः पेशी ऊतकों में लैक्टिक अम्ल बनने के कारण होता है और इस प्रक्रिया को कोरी चक्र कहा जाता है। कोरी चक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कंदीय करोटि पाया जाता है। एक कंदीय करोटि किसमें पाया जाता है? आंसर सही होगा बी, कैलोटिस में। कैलोटिस में एक कंदीय करोटी पाया जाता है। आपको बता दें कि कैलोटिस एक सरीसृप है। जो कैलोटिस है ये लिजार्ड होती है एक तरीके की, एक सरीसृप है, छिपकली होती है। और सरीसृप पक्षियों और मछलियों के खोपड़े में एक ऑक्सीपिटल कोंडाइल होता है। एक ऑक्सीपिटल कोंडाइल हमारी खोपड़ी के पीछे में एक छिद्र होता है, उसे ही ऑक्सीपिटल कोंडाइल कहा जाता है। अतः एक कंदीय करोटी युक्त होते हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंडरा के अस्थि विकास निर्मित अस्थि को कहते हैं। कंडरा के अस्थि विकास निर्मित अस्थि को क्या कहा जाता है?
तो चलिए जल्दी से बताइए आप लोग कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा।
ऑप्शन सही होगा इसका बी, सिसामाइड अस्थि कहा जाता है, सिसामाइड अस्थि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके अस्थि भवन से सिसामाइड अस्थि बनती है? किसके अस्थि भवन से सिसेमाइड अस्थि का निर्माण होता है? आंसर होगा इसका डी, कंडरा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेने या मीसनर की कणिकाएं संबंधित हैं। रेने या मीसनर की कणिकाएं किससे संबंधित हैं? आंसर सही होगा डी, सार्कोस्पोरिडिया से। सार्कोस्पोरिडिया से संबंधित हैं। रेने मेसनर की जो कणिकाएं होती हैं ये विशेष प्रकार के बीजाणु होते हैं, स्पोर्स होते हैं, जो एक सिरे पर अंडाकार तथा दूसरे सिरे पर नुकीले होते हैं। क्वेश्चन है, इस्चियोप्यूबिक सिम्फाइसिस किसके श्रोणि मेखला में पाया जाता है? प्रश्न पूछा गया है पीजीटी 2003 में कि इस्चियोप्यूबिक सिम्फाइसिस किसके श्रोणि मेखला में पाया जाता है? खरगोश, मेढक, छिपकली, उड़न मछली।
आंसर सही होगा सी, छिपकली में। आपको बता दें कि छिपकली सरीसृप वर्ग का प्राणी है और इसमें इस्चियोप्यूबिक सिम्फाइसिस श्रोणि मेखला में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अंग के पेशीय तंतु बहुकेंद्रकीय होते हैं, बहुकेंद्रीय होते हैं? यानी ऐसा कौन सा अंग है जिसके पेशी तंतु बहुकेंद्रीय होते हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, हृदय, मूत्राशय, आमाशय, पाद। आंसर सही होगा डी, पादों के पेशीय तंतु बहुकेंद्रीय होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लवित पसलियां होती हैं। प्लवित पसलियां मछलियों में, स्तनधारियों में, पक्षियों में, उभयचर में, किसमें प्लवित पसलियां पाई जाती हैं? आंसर सही होगा बी, स्तनधारियों में प्लवित पसलियां पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तनधारियों के कर्ण में स्केला वेस्टिबुलाई तथा स्केला मीडिया को पृथक करने वाली कला युक्त संरचना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। प्रश्न पूछा गया है, स्तनधारियों के कर्ण में स्केला वेस्टिबुलाई तथा स्केला मीडिया को पृथक करने वाली कला युक्त संरचना को क्या कहा जाता है? आंसर सही होगा सी, रिसनर कला कहा जाता है, रिसनर कला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तनधारियों की अंश मेखला की मुख्य हड्डी होती है। स्तनधारियों की जो अंश मेखला होती है उसकी मुख्य हड्डी कौन सी होती है?
जब तक आप लोग आंसर सोच रहे हैं तब तक आप लोगों को बता दें कि यदि वीडियो को शेयर ना किया हो तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए और वीडियो को लाइक भी करिए।
आंसर सही होगा इसका डी, स्कैपुला होती है, स्कैपुला। यदि आप लोग अंश मेखला हड्डी के बारे में जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। थोड़ी सी जानकारी यहाँ पर और आपको बता दें कि स्तनधारियों की जो अंश मेखला होती है, जो पिक्टोरल ग्रिडल होती है, इसमें दो प्रमुख हड्डियां होती हैं, अंश फलक जिसे स्कैपुला कहा जाता है और दूसरी अच्छक या क्लेविकल होती है। जो स्कैपुला है ये बड़ी चपटी और त्रिकोणाकार हड्डी होती है जो कंधे के नीचे हमारी पीठ के ऊपरी भाग में स्थित होती है। और जो क्लेविकल है या हंसली है ये एक लंबी तथा पतली एस आकार की क्षैतिज हड्डी होती है जो पहली पसली के ऊपर की ओर तथा सामने की ओर स्थित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तनी में हानु निलंबन किस प्रकार का होता है? जो स्तनी होती है उसमें हानु निलंबन किस प्रकार का होता है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका।
इसका आंसर होगा सी, क्रेनियोस्टाइलिक। क्रेनियोस्टाइलिक प्रकार का हनु निलंबन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कर्वी रोग किसकी कमी से होता है? चार विटामिन दी गई हैं, इनमें से किस विटामिन की कमी से स्कर्वी रोग होता है? ये क्वेश्चन तीन बार पूछा गया अब तक की, 2002 में, 2010 में और 2013 में पीजीटी में पूछा गया है। तो आपको बताना है स्कर्वी रोग किसकी कमी से, यानी कौन सी विटामिन की कमी हो जाती है तो स्कर्वी रोग हो जाता है।
तो चलिए जल्दी से बताइए आप लोग कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा।
आंसर होगा पहला, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। निम्न में से कौन सा अपने वसीय विलयन से प्राप्त नहीं हो सकता है? इनमें से कौन सी विटामिन है जो वसीय विलयन से प्राप्त नहीं हो सकती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin E. कौन सा होगा? पीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था, वसीय विलयन कहा गया है तो वसा में घुलनशील विटामिन कौन नहीं है?
चलिए जल्दी से बताइए आप लोग कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा।
विटामिन बी और सी जल में घुलनशील विटामिन होती हैं, ये वसा में घुलनशील विटामिन नहीं होती हैं, इसलिए इसमें ऑप्शन सही होगा बी वाला विटामिन सी। तो वसा में घुलनशील जो विटामिन होती हैं वे हैं ए, डी, ई, के। ए, डी, ई, के ये वसा में घुलनशील विटामिन होती हैं, जबकि जल में घुलनशील विटामिन बी और सी होती हैं। अतः वसीय विलयन से केवल वसा में घुलनशील विटामिन ही प्राप्त हो सकती हैं, इसीलिए इसमें आंसर विटामिन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्ति में विटामिन बी सिक्स की कमी के कारण होता है। अगर विटामिन बी सिक्स की कमी हो जाती है तो कौन सा रोग हो जाता है? इसका आंसर होगा सी, अरक्तता रोग हो जाता है। और अरक्तता को अंग्रेजी में एनीमिया कहा जाता है। यानी अगर विटामिन बी सिक्स की कमी हुई हमारे शरीर में तो एनीमिया रोग हो जाएगा, और एनीमिया रक्त से संबंधित रोग होता है, इसलिए अरक्तता कहा गया है। तो विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम पायरिडॉक्सिन है। विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है? पायरिडॉक्सिन, अगर कभी प्रश्न पूछ लिया जाए। और यह विटामिन प्रोटीन उपापचय में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। किसमें? प्रोटीन उपापचय में। और इसकी कमी से उपापचय बाधित हो जाता है और हीमोग्लोबिन तथा अन्य रुधिर घटकों की भी कमी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह विटामिन जो साधारणतः मानव द्वारा पेशाब से निकाल दिया जाता है, ऐसा कौन सा विटामिन है जो मानव के द्वारा पेशाब से निकाल दिया जाता है? तो जो जल में घुलनशील विटामिन होगा वही मानव के द्वारा पेशाब से निकाला जा सकता है।
तो जल्दी से सोचिए और इसका उत्तर दीजिए कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा।
तो इसका आंसर क्या सही होगा? आंसर सही होगा बी, विटामिन सी मानव द्वारा साधारण रूप से पेशाब से निकाल दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्कॉर्बिक एसिड होता है। एस्कॉर्बिक एसिड क्या होता है? तो अभी मैंने बताया है आपको, तो इसमें आंसर सही होगा कौन सा? सी, विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है। देखिए उसी क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया है, तो टीजीटी 1999 में क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विटामिन बी समूह से संबंध नहीं रखता है? विटामिन बी समूह से संबंध नहीं रखता है। समूह का मतलब विटामिन बी वन से लेकर के जो बी ट्वेल्व तक हैं, ये विटामिन बी समूह के जो जितने विटामिन हैं सब कहलाते हैं। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2003 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी, टोकोफेरॉल। टोकोफेरॉल जो है ये विटामिन बी समूह से संबंधित नहीं है। काइमोट्रिप्सिन घटक है। काइमोट्रिप्सिन किसका घटक होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन कौन सा सही होगा जल्दी से बताना है। पीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, अग्न्याशयी रस। काइमोट्रिप्सिन घटक अग्न्याशयी रस का होता है। आपको बता दें कि जो काइमोट्रिप्सिन है अग्न्याशयी रस में पाया जाता है, उसी में उपस्थित होता है, और यह छोटी आंत या कह लीजिए कि स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रोटीन का पाचन करता है। कहने का मतलब यह हुआ कि यह प्रोटीन पाचक एंजाइम है। क्या है? एक तरीके का प्रोटीन पाचक एंजाइम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। शरीर में ऊर्जा का मुख्य स्रोत कौन सा है? Proteins, vitamins, carbohydrates, lipids. PGT 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, शरीर में ऊर्जा का मुख्य स्रोत कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। आपको बता दें कि शरीर में ऊर्जा की कमी होने पर सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट का उपयोग होता है। सबसे पहले किसका? कार्बोहाइड्रेट का उपयोग होता है। फिर वसा का ऑक्सीकरण द्वारा, यानी वसा का ऑक्सीकरण होता है और ऊर्जा उत्पन्न हो जाती है। और सबसे अंतिम चरण में प्रोटीन का उपयोग ऊर्जा के लिए किया जाता है, अंतिम चरण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। देखिए उसी क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया है। ये क्वेश्चन पीजीटी 2013 में पूछा गया और वो 2010 में पूछा गया था। तो ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या होगा? कार्बोहाइड्रेट होगा। तो इसमें आंसर सही होगा बी वाला, कार्बोहाइड्रेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट पे पाए जाने वाले बंधों का प्रकार है। कार्बोहाइड्रेट में जो बंध पाए जाते हैं उसमें कौन सा प्रकार है इसका?
का। टीजीटी 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी, ग्लाइकोसाइडिक। ग्लाइकोसाइडिक इसका प्रकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूख लगने पर व्यक्ति सबसे पहले उपयोग करता है। अगर व्यक्ति को भूख लगी है तो सबसे पहले किस चीज का उपयोग करता है? होगा बी वाला ग्लाइकोजन का। अगर भूख व्यक्ति को लगी है तो सबसे पहले ग्लाइकोजन का उपयोग करता है, यानी भूख लगने पर व्यक्ति सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट का उपयोग करता है। और जो ग्लाइकोजन है, ग्लाइकोजन एक पॉलीसैकेराइड्स है जो कि जंतुओं में कार्बोहाइड्रेट के रूप में पाया जाता है, यानी कार्बोहाइड्रेट के रूप में संचित होता है। और ग्लाइकोजन का संग्रह यकृत में यानी लीवर में होता है और पेशियों यानी मसल्स में भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट पाचन के अंतिम उत्पाद हैं। कार्बोहाइड्रेट पाचन के अंतिम उत्पाद बताना है कौन से होंगे। आंसर सही होगा इसमें पहला ग्लूकोज, फ्रक्टोज और गैलेक्टोज। ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज। हमारे भोजन में कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से जटिल रूप में होता है, यानी जंतुओं के भोजन में जो कार्बोहाइड्रेट है ये जटिल रूप में होता है और सभी प्रकार के कार्बोहाइड्रेट अंतिम रूप से अपनी इकाइयों में परिवर्तित हो जाते हैं, यानी मोनोसैकेराइड्स में बदल जाते हैं। और ग्लूकोज, फ्रक्टोज एवं गैलेक्टोज सभी मोनोसैकेराइड्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृक्क की कार्यात्मक इकाई है न्यूरॉन, नेफ्रॉन, ग्लोमेरुलस, पेल्विस। वृक्क की कार्यात्मक इकाई कौन सी है बताना है। है आंसर सही होगा बी, नेफ्रॉन वृक्क की कार्यात्मक इकाई होती है। स्तनधारियों में वृक्कों का कार्य किसको उत्सर्जित करना है? वृक्कों का कार्य किसको उत्सर्जित करना है, वो भी स्तनधारियों में पूछा गया है। तो इसका आंसर होगा पहला, अत्यधिक लवण, यूरिया तथा जल को उत्सर्जित करना है। आपको बता दें कि जितने भी मैमल्स होते हैं या स्तनधारी होते हैं, स्तनधारियों में वृक्क अथवा किडनी प्रमुख उत्सर्जी अंग होते हैं और वृक्क के अंदर मूत्र यानी यूरिन का निर्माण होता है। मूत्र में उपापचयी जल तथा यूरिया प्रमुख रूप से होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरिया की सबसे कम मात्रा किसमें होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से किसमें यूरिया की सबसे कम मात्रा पाई जाती है? आंसर सही होगा डी, वृक्कीय शिरा में सबसे कम मात्रा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुर्दे की पथरी किसका क्रिस्टल होती है? गुर्दे की पथरी किसका क्रिस्टल होती है?
इसमें से ऑप्शन सही होगा सी, कैल्शियम ऑक्सालेट का। यानी जो गुर्दे में पथरी पड़ जाती है, जो किडनी में पथरी होती है, वो कैल्शियम ऑक्सालेट की होती है। यदि आप लोग किडनी पर वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। तो गुर्दे यानी किडनी की पथरी मुख्य रूप से कैल्शियम ऑक्सालेट के क्रिस्टल की होती है और इसके अतिरिक्त यूरिक अम्ल के क्रिस्टल भी उसमें होते हैं, लेकिन ये क्रिस्टल वृक्क के अतिरिक्त और कहीं भी हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव आहार नाल के किस भाग में एंट अमीबा हिस्टोलिटिका के ट्रोफोजॉइड प्रवस्था रहती है? मानव की आहार नाल जो होती है मुख से लेकर के गुदा द्वार तक, उसमें पूछा गया उसके किस भाग में एंट अमीबा हिस्टोलिटिका की ट्रोफोजॉइड प्रवस्था रहती है।
तो चलिए जल्दी से बताइए आप लोग कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा।
पीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला कोलन में। तो अगर आप लोग आहार नाल के बारे में पूरी डिटेल चाहते हैं तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। पूरी जानकारी मैंने डिटेल से समझाया हुआ है चित्र सहित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोडोसाइट कोशिकाएं पाई जाती हैं। पोडोसाइट कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं? तो आंसर सही होगा इसमें पहला, वृक्क में पोडोसाइट कोशिकाएं पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यकृत में यूरिया का संश्लेषण होता है। यकृत में यूरिया का संश्लेषण किसके द्वारा होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये क्वेश्चन टीजीटी 2005 में पूछा गया और 2009 में पूछा गया। दो बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि यकृत में यूरिया का संश्लेषण किसके द्वारा होता है। आंसर होगा पहला, आर्निथीन चक्र के द्वारा होता है। आर्निथीन चक्र, आपको बता दें कि यूरिया का रासायनिक सूत्र NH2CONH2 होता है। रासायनिक सूत्र क्या है, कभी पूछ लिया जाए परीक्षा में, तो यूरिया का रासायनिक सूत्र होता है NH2CONH2 और यूरिया का निर्माण यकृत के आर्निथीन चक्र या कह लीजिए कि यूरिया चक्र के द्वारा होता है। और इस चक्र में अमोनिया तथा CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड आपस में अभिक्रिया करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में यूरिया किस अंग के द्वारा बनती है? शरीर में जो यूरिया बनती है वो किस अंग के द्वारा बनती है? वृक्क में, यकृत में, फेफड़ों में, बड़ी आंत में, किसके द्वारा बनती है?
आंसर होगा बी, यकृत में या यकृत के द्वारा बनती है। आपको बता दें कि यकृत कोशिकाएं आर्जिनेज और यूरिनेज नामक एंजाइम की हेल्प से यूरिया का संश्लेषण करती हैं। ये दो एंजाइम सहायता करते हैं यूरिया को बनाने में। कौन से? आर्जिनेज और यूरिनेज। और इसी यूरिया को वृक्क या किडनी रुधिर से लेकर मूत्र के साथ इसका उत्सर्जन करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लूकोज का पाचन किस जगह से प्रारंभ होता है? ग्लूकोज का पाचन किस जगह से प्रारंभ होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसका आंसर होगा डी, इनमें से कोई नहीं, यानी इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं सही है। आपको बता दें कि हमारे भोजन में कार्बोहाइड्रेट, पॉलीसेक्राइड्स, डाइसेक्राइड्स और मोनोसेक्राइड्स के रूप में होते हैं। जो कार्बोहाइड्रेट है ये पॉलीसेक्राइड्स, डाइसेक्राइड्स और मोनोसेक्राइड्स के रूप में होते हैं। मोनोसेक्राइड्स सबसे छोटे कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। जो मोनोसेक्राइड्स हैं ये सबसे छोटे कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं और इनका कोई पाचन नहीं होता है। ग्लूकोज मोनोसेक्राइड है, इसीलिए इसका पाचन नहीं होता है। और कार्बोहाइड्रेट का पाचन मुख गुहा से शुरू होता है, जो बक्कल कैविटी होती है वहां से शुरू होता है जो कार्बोहाइड्रेट है, और छोटी आंत में पूर्ण हो जाता है और पचा हुआ भोजन आंत की दीवार के द्वारा रुधिर वाहिनियों से अवशोषित कर लिया जाता है। तो इस तरह से इसमें ऑप्शन सही होगा डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यकृत कई कार्य करता है, उनमें से एक कार्य है, यानी यकृत कई कार्य करता है, लीवर कई कार्य करता है, उनमें से इनमें से एक कार्य कौन है? इसका आंसर होगा सी, ग्लाइकोजनोत्पत्ति। ग्लाइकोजनोत्पत्ति ये कार्य है। बता दें कि ग्लाइकोजनोत्पत्ति का मतलब है ग्लाइकोजेनेसिस। ग्लाइकोजनोत्पत्ति का क्या मतलब है? ग्लाइकोजेनेसिस। और ग्लाइकोजेनेसिस में होता क्या है? तो ग्लूकोज से ग्लाइकोजन का निर्माण होता है। ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनता है, उसे ही ग्लाइकोजेनेसिस कहा जाता है या उसे ही ग्लाइकोजनोत्पत्ति कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे शरीर में वसा का निर्माण होता है जब, कब हमारे शरीर में वसा का निर्माण होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसका आंसर होगा सी, यकृत तथा मांसपेशियों में ग्लाइकोजन का भंडारण पूर्ण हो जाता है तब वसा का निर्माण होता है। कहने का मतलब ये हुआ कि जब हमारे शरीर में अत्यधिक मात्रा में ग्लूकोज इकट्ठा हो जाता है तो
यह यकृत और मांसपेशियों में ग्लाइकोजन के रूप में संचित हो जाता है और कुछ समय बाद ये जो ग्लाइकोजन होता है ये हमारे शरीर की मांसपेशियों में वसा के रूप में संचित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसका पाचन मुख गुहा में नहीं होता है? ग्लूकोज, प्रोटीन, वसीय अम्ल, ये सभी। इनमें से किसका पाचन ग्लूकोज के रूप में नहीं होता है? तो पहला जो ऑप्शन है ग्लूकोज, इसको मैंने बताया था अभी कि मोनोसेक्राइड से इसका पाचन नहीं होता है। दूसरा जो प्रोटीन है, प्रोटीन का पाचन आमाशय में होता है, यानी प्रोटीन के पाचन की क्रिया स्टमक से प्रारंभ होती है। और जो वसीय अम्ल है, वसीय अम्ल का पाचन छोटी आंत में होता है, इसलिए इसमें ऑप्शन से होगा डी वाला, ये सभी। कहने का मतलब है प्रश्न में पूछा गया था कि इनमें से किसका पाचन मुख गुहा में नहीं होता है, तो इन सभी का पाचन मुख गुहा में नहीं होता है, इसलिए आंसर सही हुआ ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा स्राव विकर रहित होता है? कौन सा स्राव विकर यानी एंजाइम रहित होता है? पित्त, गैस्ट्रिक रस, लार, अग्न्याशयी रस। चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये क्वेश्चन टीजीटी 2009 में पूछा गया था। इसका आंसर होगा पहला, पित्त। पित्त जो होता है ये विकर रहित होता है, यानी इसमें एंजाइम नहीं होता है। कहने का मतलब ये हुआ कि पित्त एंजाइम रहित पाचक रस है और फिर भी पित्त पाचन से संबंधित कई कार्य करते हैं, जैसे अम्लों का उदासीनीकरण किया जाता है इसी के द्वारा, वसा का इमल्सीकरण भी होता है, लाइपेज भी इसी से सक्रिय होता है, वसी अम्लों का अवशोषण भी इसी से होता है, खनिज लवणों का भी अवशोषण होता है। कार्य कई के सारे करते हैं, लेकिन इसमें एंजाइम नहीं होता है, एंजाइम रहित तो होता है ये। और आपको बता दें कि पाचन से जुड़े सभी एंजाइम और पाचन की पूरी जानकारी के लिए मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइसोजाइम पाया जाता है आंसू में, पसीने में, लार में, उपर्युक्त सभी में। लाइसोजाइम किस में पाया जाता है? लाइसोजाइम एंजाइम है, ये किस में पाया जाता है? आंसर होगा उपर्युक्त सभी में। आपको बता दें कि लाइसोजाइम एक जीवाणु प्रतिरोधी एंजाइम है। कैसा एंजाइम है? जीवाणु प्रतिरोधी एंजाइम है, जो शरीर के बहुत से तरल में पाया जाता है। जो शरीर में बहुत सारे तरल होते हैं उनमें बहुत से पाया जाता है, जैसे किसमें किसमें? आंसू में, लार में, पसीने में आदि में ये पाया जाता है। और लार में उपस्थित मंड पाचक एंजाइम टायलिन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रिप्सिन एंजाइम का स्रावण किसके द्वारा होता है? जो ट्रिप्सिन एंजाइम है इसका स्रावण किसके द्वारा होता है? पीजीटी 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, अग्न्याशय। अग्न्याशय के द्वारा इसका स्रावण होता है। बता दें कि ट्रिप्सिन एंजाइम अग्न्याशय के अग्न्याशयी रस से स्रावित होता है, पैनक्रियाटिक जूस से स्रावित होता है। अग्न्याशयी रस रंगहीन क्षारीय द्रव होता है। जो अग्न्याशयी रस है ये कैसा होता है? रंगहीन होता है, इसमें रंग नहीं पाया जाता है, क्षारीय द्रव होता है। ट्रिप्सिन एंजाइम प्रोटीन का पाचन छोटी आंत में करता है, यानी ये इसका कार्य क्या है? ये प्रोटीन का पाचन करता है और कहां पर करता है? तो छोटी आंत में करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वयस्क शशक के वृक्क होते हैं। जो वयस्क शशक होता है उसके वृक्क होते हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा डी, मेटानेफ्रोस। मेटानेफ्रोस होते हैं। ये क्वेश्चन टीजीटी 2005 में पूछा गया था। आपको बता दें कि शशक यानी स्तनधारी की किडनी मेटानेफ्रिक प्रकार की होती है और यह सबसे विकसित प्रकार की होती है, सबसे विकसित किडनी होती है। मेटानेफ्रिक किडनी सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी वर्ग के प्राणियों में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में मूत्रवाही नलिकाओं की संख्या है लगभग। मनुष्य में जो मूत्रवाही नलिकाएं होती हैं उनमें संख्या लगभग कितनी होती है?
आंसर सही होगा ए, एक मिलियन। मनुष्य में मूत्रवाही नलिकाओं की संख्या एक मिलियन होती है।
बता दें कि मूत्रवाही नलिकाओं या वृक्क नलिकाओं को वृक्काणु या नेफ्रांस भी कहा जाता है। यानी मूत्रवाहिनी नलिकाओं को क्या कहते हैं? नेफ्रांस भी कहा जाता है, या इन्हें वृक्क नलिकाएं भी कहा जाता है, या वृक्काणु भी कहते हैं। और ये वृक्कों की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करने वाला एंजाइम है। स्टार्च को माल्टोज में बदलने वाला एंजाइम बताना है, तो इसका आंसर होगा पहला डायस्टेज। बता दें कि डायस्टेज एक मंड या स्टार्च पाचक एंजाइम होता है। स्टार्च को हिंदी में मंड कहा जाता है। ये मंड या स्टार्च पाचक एंजाइम है जो स्टार्च को माल्टोज में तोड़ता है। माल्टोज में यानी डाई, एक डाइसेकेराइड में तोड़ता है। इन्वर्टेज जो है, इन्वर्टेज सुक्रोज को तोड़ने वाला एंजाइम है, जबकि जो माल्टेज है, माल्टेज माल्टोज को तोड़ने का एंजाइम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल पित्त वाहिनी का कार्य इसे ले जाने का है। किसे? मूल पित्त वाहिनी का कार्य किसे ले जाने का है? टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा बी, पित्त रस को। यकृत से निकलने वाली वाहिनी को हिपैटिक वाहिनी कहा जाता है। क्या कहते हैं? हिपैटिक वाहिनी। जो नलिका निकलती है उसे हिपैटिक वाहिनी कहा जाता है। और दाएं तथा बाएं यकृत पिंडों को विभिन्न वाहिनियां आपस में मिलकर संयुक्त होकर हिपैटिक वाहिनी बनाती हैं। यह वाहिनी पित्ताशय की वाहिनी से जुड़कर मूल पित्त वाहिनी का निर्माण करती है, मूल पित्त वाहिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूत्र के साथ बड़ी मात्रा में प्लाज्मा प्रोटीन का क्षय होना कहलाता है। मूत्र के साथ में यदि प्लाज्मा प्रोटीन ज्यादा मात्रा में निकलने लगे तो क्या कहलाता है? आंसर सही होगा सी, कीटोन यूरिया कहलाता है। आपको बताते चलें कि कीटोन यूरिया वह अवस्था होती है जब मूत्र के साथ में प्लाज्मा प्रोटीन का क्षय होने लगता है, यानी मूत्र के साथ में प्लाज्मा प्रोटीन अधिक मात्रा में निकलने लगती है। यदि और अधिक जानकारी कीटोन यूरिया के बारे में चाहते हैं तो मेरे चैनल में अभी जल्द ही वीडियो मैंने अपलोड किया है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलेस्ट्रॉल संश्लेषित होता है इसमें, किसमें कोलेस्ट्रॉल संश्लेषित होता है? टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, यकृत में कोलेस्ट्रॉल संश्लेषित होता है यानी बनता है। कोलेस्ट्रॉल एक प्रकार का स्टेरॉइड वसीय पदार्थ है। क्या है? स्टेरॉइड वसीय पदार्थ होता है और इसका निर्माण यकृत कोशिकाओं में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैक्टियल्स पाई जाती है इसमें, किसमें लैक्टियल्स पाई जाती है? यकृत, प्लीहा, अंकुर, अग्न्याशय। टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, अंकुर में। आपको बता दें कि लैक्टियल्स छोटी आंत में पाई जाती है, छोटी आंत में उपस्थित होती है और ये बड़ी लसिका वाहिनियों में खुलती है। जो बड़ी बड़ी सी लसिका वाहिनियां होती हैं, नलिकाएं होती हैं, उसमें खुलती है, जो सब जुड़कर एक मोटी वच्छी लसिका वाहिनी बनाती हैं, थोरेसिक लिम्फ डक्ट का निर्माण करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर हाथी के दांत होते हैं, जो नर हाथी के दांत बाहर निकले रहते हैं दो बड़े बड़े से, वो कौन से होते हैं? चवर्णक, निकला, निचला कृंतक, ऊपरी कृंतक, कृंतक। आंसर सही होगा इसमें सी, जो नर हाथी होता है उसके दांत ऊपरी कृंतक होते हैं। आपको बता दें कि नर हाथी के बाहर निकले हुए दांत ऊपरी कृंतक होते हैं, अपर इंसीजर्स होते हैं, जिसकी जड़ें खुली होती हैं और ये दांत जीवन भर वृद्धि करते ही रहते हैं और अत्यधिक लंबे होते जाते हैं, जिन्हें टस्क कहा जाता है। इन दांतों को क्या कहते हैं? टस्क कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लार में होता है यह एंजाइम। लार में कौन सा एंजाइम होता है? कौन सा? सभी लोग जानते होंगे, लार में टायलिन नामक एंजाइम पाया जाता है। और आपको बता दें कि यह स्टार्च पाचक एंजाइम है। क्या है? मंड का पाचन करता है और भोजन में कुछ मंड को माल्टोज में तोड़ देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमाशय के आंतरिक भित्ति के अनुदैर्ध्य पेशी वलन को कहते हैं। आमाशय की जो आंतरिक भित्ति होती है उसकी जो अनुदैर्ध्य पेशी वलन होते हैं उनको क्या कहा जाता है? आंसर सही होगा बी, रूजी कहा जाता है। रूजी। आपको बता दें कि रूजी क्या है, तो जो आमाशय होता है, आमाशय की जो आंतरिक सतह होती है, आंतरिक भित्ति होती है, उसमें बहुत से अनुदैर्ध्य पेशियां
या लॉन्गिट्यूडनल मस्कुलर पाई जाती हैं। और वो लॉन्गिट्यूडनल मसल जो होती हैं, मस्कुलर होती हैं, वो फोल्डेड होती हैं, वलन होती हैं, उन्हें ही रूजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिल्सन संपुट पाए जाते हैं। गिल्सन संपुट किसमें पाए जाते हैं? आंसर होगा ए, यकृत अथवा लीवर में गिल्सन संपुट पाए जाते हैं। आपको बता दें कि गिल्सन संपुट की उपस्थिति स्तनधारियों के यकृत या लीवर का विशिष्ट लक्षण होता है और ये संयोजी ऊतकों से बनी हुई एक कला होती है। क्या है? संयोजी ऊतकों से बनी एक कला है जो यकृत के छोटे पिंडकों के चारों तरफ स्थित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सक्कस एंटेरिकस का स्रावण किसके द्वारा होता है? सक्कस एंटेरिकस का स्रावण किसके द्वारा होता है? टीजीटी 2002 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा बी, लीबर कुहन की दरारों के द्वारा इसका स्रावण होता है। लीबर कुहन की दरारें। बता दें कि सक्कस एंटेरिकस आंत्रीय रस का दूसरा नाम है। किसका? इंटेस्टाइनल जूस का दूसरा नाम होता है सक्कस एंटेरिकस। और आंत की दीवारों में उपस्थित ग्रंथिल एपिथेलियम को लीवर कुहन की दरारें कहा जाता है। जो आंत की दीवारें होती हैं उसमें जो ग्रंथिल एपिथेलियम होता है, उपकला होता है, उसी को लीबर कुहन की दरारें कहते हैं। और यहीं से सक्कस एंटेरिकस या आंतरीय रस का स्रावण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंजाइम रेनिन की क्रिया निम्न पर होती है। एंजाइम रेनिन की क्रिया टीजीटी 1999 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर होगा सी, केसिनोजन। केसिनोजन होती है। आपको बता दें कि रेनिन एंजाइम आमाशय अथवा स्टमक द्वारा स्रावित होता है और यह एंजाइम दूध के केसीन प्रोटीन का पाचन करता है, दूध के केसीन प्रोटीन का, और इसे पैराकेसीन में बदलता भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंजाइम फैटी एसिड सिंथेटेज समूह निर्मित होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा डी, आठ यूनिट से निर्मित होता है, आठ यूनिट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आहार नाल के किस भाग में ब्रूनर्स ग्रंथियां पाई जाती हैं? आहार नाल जो होती है उसके किस भाग में ब्रूनर्स ग्रंथियां पाई जाती हैं? आंसर सही होगा सी, डिओडिनम। डिओडिनम भाग में ब्रूनर्स ग्रंथियां पाई जाती हैं। आपको बता दें कि ब्रूनर्स ग्रंथियां आहार नाल की छोटी आंत के डिओडेनम भाग में पाई जाती है। जो आहार नाल होती है इसमें जो छोटी आंत होती है, छोटी आंत के डिओडेनम भाग में पाई जाती है और ब्रूनर्स ग्रंथियां आहार नाल की दीवार के सब म्यूकोसा स्तर में होती हैं, सब म्यूकोसा स्तर में, जबकि आहार नाल की अन्य सभी ग्रंथियां म्यूकोसा स्तर में पाई जाती हैं।
कशेरुकी में हृदय स्पंदन होता है। यानी पूछा गया है कि जो रीढ़ की हड्डी वाले जंतु होते हैं उसमें हृदय स्पंदन किसके द्वारा होता है। ये क्वेश्चन टीजीटी 2013 में पूछा गया और उसके पहले पीजीटी 2009 में पूछा गया था कि कशेरुकी में हृदय स्पंदन होता है।
तो चलिए जल्दी से बताइए आप लोग कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा।
तो आंसर सही होगा इसमें बी, मांसपेशियों के द्वारा हृदय स्पंदन होता है। कशेरुकी मैंने बताया जो रीढ़ की हड्डी वाले होते हैं, इनके हृदय में पेसमेकर जो पाया जाता है, पेसमेकर स्वयं हृदय स्पंदन उत्पन्न करता है और इसीलिए कशेरुकियों का जो हृदय होता है वो पेशीजन होता है। जबकि जो निम्न स्तर के जंतु होते हैं, निम्न स्तर के जंतुओं का हृदय तंत्रिकाजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्ति का हृदय होता है। व्यक्ति का हृदय तंत्रिकाजन, पेशीजन, द्विपोषी, एकोद्भवी, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? ये क्वेश्चन टीजीटी 2004 में पूछा गया था कि व्यक्ति का हृदय होता है। आंसर होगा बी, पेशीजन होता है। अभी मैंने आपको बताया भी था जो कशेरुकी जंतु होते हैं उनका हृदय कैसा होता है, पेशीजन होता है। यानी आदमी में रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, इसलिए कशेरुकी प्राणी हो गया। तो यहाँ प्रश्न पूछा गया कि व्यक्ति का हृदय होता है तो पेशीजन होगा। आपको बता दें कि पेशी ऊतक तीन प्रकार के होते हैं, अरेखित, रेखित और हृदय पेशी। जो हृदय पेशियां होती हैं ये मनुष्य के हृदय पर पाई जाती हैं और हृदय को धड़कने में सहायता करती है, यानी हृदय स्पंदन उत्पन्न करवाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भ्रूणा अवस्था में लाल रुधिर कणिकाओं का विकास होता है। भ्रूण की जब अवस्था होती है उस अवस्था में जो लाल रुधिर कणिकाएं होती हैं, आरबीसी होती हैं, इनका विकास कहाँ होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये क्वेश्चन पीजीटी 2013 में पूछा गया था। इसका आंसर होगा डी, यकृत और प्लीहा में। आपको बताते चलें कि जो भ्रूणीय अवस्था होती है, एम्ब्रियोनिक स्टेज होती है, इसमें आरबीसी का निर्माण एक भ्रूणीय कला या कह लीजिए कि एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन यॉक सैक में होता है। भ्रूणीय कला किसमें? यॉक सैक में होता है। लेकिन इसके बाद की जो भ्रूणीय अवस्था होती है उसमें इनका निर्माण मुख्य रूप से यकृत और प्लीहा में होने लगता है। लेकिन जन्म के बाद अगर देखा जाए, जब व्यक्ति का जन्म हो जाता है, बच्चे का जन्म हो जाता है, तो जन्म के बाद इनका निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है जन्म के बाद? अस्थि मज्जा या बोन मैरो में होने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिस्टामीन का स्रावण होता है। हिस्टामीन का स्रावण किसके द्वारा होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा सी, बेसोफिल तथा मास्ट कोशिका से हिस्टामीन का स्रावण होता है। ये क्वेश्चन टीजीटी 2011 में पूछा गया था। आपको बताते चलें कि हिस्टामीन नाइट्रोजन युक्त यानी नाइट्रोजनस कार्बनिक पदार्थ होते हैं और इनका स्रावण बेसोफिल तथा मास्ट कोशिकाओं से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लवण जो रक्त का थक्का जमने के लिए आवश्यक हैं, ऐसा इसमें कौन सा लवण है
जो रक्त का थक्का जमने के लिए आवश्यक है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा डी, कैल्शियम रक्त का थक्का जमने के लिए आवश्यक होता है। बताते चलें कि चोट लगने पर रुधिर रुधिर वाहिनियों से बाहर आ जाता है, यानी जो हमारी नसें होती हैं इनको रुधिर वाहिनियां कहा जाता है, और इनसे जब रुधिर बाहर आ जाता है और बाहर आने पर इसका बहना रुक जाता है, उसे ही रुधिर स्कंदन कहा जाता है। यानी रुधिर बाहर निकलने लगता है और थोड़ी देर बाद जम जाता है, बहना रुक जाता है, उसे ही रुधिर स्कंदन कहते हैं और इसे ही रक्त का थक्का जमना भी कहा जाता है। रक्त का थक्का जमना या रुधिर का स्कंदन होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर का परासरणी दाब मुख्यतः इसके कारण होता है। किसके कारण होता है? ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, यूरिया, विविध प्रोटीन्स। परासरणी दाब यानी ऑस्मोटिक प्रेशर जो होता है रुधिर का, ब्लड का, वो किसके कारण होता है? आंसर सही होगा डी, विविध प्रोटीन्स के कारण होता है। बताते चलें कि रुधिर प्लाज्मा में जो प्रोटीन्स पाई जाती हैं, कौन सी? एल्ब्यूमिन और ग्लोबुलिन, ये प्रोटीन्स रुधिर प्लाज्मा में पाई जाती हैं और ये रुधिर प्लाज्मा में जल को रोके रखती हैं और इसके परासरणी दाब को बनाए भी रखती हैं। यदि आप लोग रुधिर प्लाज्मा, प्लाज्मा रुधिर पर वीडियो देखना चाहते हैं तो इन सभी पर वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं, अच्छे से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि प्लीहा को निकाल दिया जाए तो पट्टिकाणु की गिनती, यदि प्लीहा को निकाल दिया जाएगा तो पट्टिकाणु की गिनती घट जाएगी, बढ़ जाएगी, अप्रभावित रहेगी, घटकर शून्य हो जाएगी। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? यदि प्लीहा को निकाल दिया जाएगा तो ऑप्शन सही होगा सी, अप्रभावित रहेगी। आपको बताते चलें कि प्लीहा या स्प्लीन शरीर का सबसे बड़ा लसीका अंग है, यानी सबसे बड़ा लिम्फेटिक ऑर्गन कौन है? प्लीहा होता है, या इसे तिल्ली भी कहा जाता है। और इसके महत्वपूर्ण कार्य होते हैं, जैसे कौन-कौन से आपको कुछ बता देते हैं। नष्ट हुई लाल रक्त कणों का निपटारा करवाना, जो नष्ट हो चुकी हैं, समाप्त हो चुकी हैं आरबीसी, उनका निपटारा करवाता है और आवश्यकता से अधिक आरबीसी का संग्रह भी करता है और श्वेत रक्त कणिकाओं यानी डब्ल्यूबीसी का भी संग्रह करता है। एंटीबॉडी का निर्माण भी करता है, किसके द्वारा? लिम्फोसाइट्स के द्वारा। यदि लिम्फोसाइट्स पर वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न अंगों में से किस एक को रक्त बैंक के समान कहा जाता है? इनमें से किसे रक्त बैंक के समान समझा जाता है या कहा जाता है? हृदय, यकृत, तिल्ली, फेफड़े। ऑप्शन सही होगा इसमें सी, तिल्ली को रक्त बैंक के समान समझा जाता है। तिल्ली यानी स्प्लीन, यानी इसे प्लीहा भी कहा जाता है। तिल्ली को प्लीहा भी कहते हैं, अंग्रेजी में स्प्लीन कहते हैं।
आपको बता दें कि तिल्ली और यकृत दोनों भ्रूणा अवस्था के समय रक्त का निर्माण करते हैं। जब भ्रूण अवस्था होती है तब रक्त का निर्माण करते हैं या रक्त बनाते हैं, और वयस्कावस्था में अचानक रक्त आपूर्ति बाधित होने पर तिल्ली रुधिर का निर्माण करता है, क्योंकि इसमें बहुत सी आरबीसी तथा डब्ल्यूबीसी का संग्रह होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वयस्क मानव में सिस्टोलिक तथा डायस्टोलिक दाब होता है। एक वयस्क मानव है, मैच्योर मानव है, उसमें सिस्टोलिक तथा डायस्टोलिक दाब होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, नॉर्मल कितना होता है ये बताना है। ऑप्शन सही होगा बी, 120 एम एम एच जी तथा 80 एम एम एच जी होता है। आपको बता दें कि यदि आप लोग सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दाब के बारे में पूरा ब्लड प्रेशर के बारे में जानना चाहते हैं तो चैनल में वीडियो डिटेल से चित्र सहित समझाया हुआ है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं, सारे प्रश्न आपके हल हो जाएंगे। फिर भी थोड़ी सी जानकारी आपको बता दें कि सिस्टोलिक दाब यानी सिस्टोलिक जो प्रेशर होता है यह हृदय संकुचन की अवस्था होती है। जब हृदय संकुचित होता है तो उसे ही सिस्टोलिक दाब कहा जाता है और मनुष्य में इसका मान 120 एम एम एच जी होता है। और जो डायस्टोलिक दाब होता है यानी जो डायस्टोलिक प्रेशर होता है यह हृदय शिथिलन की अवस्था होती है, जब हृदय शिथिलन की अवस्था में आ जाता है और मनुष्य में इसका मान 80 एम एम एच जी होता है। और स्वस्थ मनुष्य का जो बीपी होता है, स्वस्थ मनुष्य का बीपी 120 80 एम एम एच जी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निष्क्रिय प्रतिरक्षा के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था किसको? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा बी, एमिल वान बेहरिंग को निष्क्रिय प्रतिरक्षा के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। बता दें कि सबसे पहले इन्होंने निष्क्रिय प्रतिरक्षा के बारे में बताया था। किसने? एमिल वान बेहरिंग ने। और इन्होंने ही एंटी डिप्थीरियल सीरम भी बनाया था और इनको निष्क्रिय प्रतिरक्षा का पितामह कहा जाता है। क्या कहते हैं? निष्क्रिय प्रतिरक्षा का पितामह कहा जाता है। और आपको बता दें जो एडवर्ड जेनर हैं इन्होंने एंटीसेप्टिक सर्जरी के बारे में बताया था, जबकि जो फ्लेमिंग है, ए फ्लेमिंग, इन्होंने सबसे पहले एंटीबायोटिक्स की खोज की थी। और जो वॉक्समैन हैं इन्होंने एंटीबायोटिक्स शब्द दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन की अनियमितता है। श्वसन की अनियमितता है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा पहला, डायस्पनिया। आप लोगों को बताते चलें कि डायस्पनिया में व्यक्ति को सांस लेने में तकलीफ होती है, यानी सही से सांस नहीं ले पाता, जैसे रेगुलर सांस ली जाती है उस तरह से सांस नहीं ले पाता है, इसलिए अनियमितता बताई गई है। तो इसमें क्या होता है कि व्यक्ति को सांस लेने में तकलीफ होती है। और जो हाइपरनिया है, हाइपरनिया में तेज श्वसन की स्थिति होती है, यानी जल्दी जल्दी सांस लेने लगता है व्यक्ति, तो उसको हाइपरनिया कहा जाता है। और जो सांस लेने का अस्थायी रूप से रुक जाना होता है, यानी सांस सही से नहीं ले पाता है व्यक्ति, अस्थायी रूप से रुक जाता है, उसे एपनिया कहा जाता है, एपनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्वस्थ वयस्क मनुष्य में स्ट्रोक आयतन होता है। जो स्वस्थ मनुष्य है उसमें स्ट्रोक आयतन कितना होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा डी, सत्तर मिली होता है। बताते चलें कि एक स्वस्थ मनुष्य में स्ट्रोक आयतन या स्ट्रोक वॉल्यूम लगभग सत्तर मिली होता है और हृदय स्पंदन की दर बहत्तर बार प्रति मिनट होती है। तो सभी लोग जानते हैं हृदय कितनी बार धड़कता है, बहत्तर बार प्रति मिनट में धड़कता है। और एक मिनट में प्रत्येक निलय द्वारा पंप किए गए रुधिर यानी कुल रुधिर जो होता है उसको हृदय निर्गत कहलाता है। जो रक्त की कुल मात्रा होती है उसको क्या कहते हैं, हृदय निर्गत कहा जाता है, जिसका मान चौवन चालीस मिली होता है, चौवन चालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय निर्गत के दौरान निलयों द्वारा पंप किए गए रुधिर की मात्रा है। जो हृदय निर्गत होता है, कार्डियक आउटपुट होता है, इस दौरान निलयों द्वारा पंप की गए रुधिर की मात्रा कितनी होती है? ऑप्शन सही होगा बी, यानी हृदय निर्गत के दौरान निलयों द्वारा पंप किए गए रुधिर की मात्रा पांच लीटर होती है। बता दें कि एक स्वस्थ मनुष्य में स्ट्रोक की मात्रा या स्ट्रोक वॉल्यूम लगभग सत्तर मिली है, अभी मैंने आपको बताया। और हृदय स्पंदन की दर कितनी बताई, बहत्तर बार प्रति मिनट होती है। और एक मिनट में प्रत्येक निलय के द्वारा पंप किए गए रक्त की कुल मात्रा जो होती है उस रक्त की मात्रा को हृदय निर्गत कहा जाता है या कार्डियक आउटपुट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्डियक चक्र की शुरुआत होती है। कार्डियक चक्र की शुरुआत किससे होती है? ऑप्शन सही होगा इसमें सी, अलिंद आकुंचन से होती है। अलिंद आकुंचन से कार्डियक चक्र की शुरुआत होती है। तो जो हृदय के एक धड़कन के दौरान इसके विभिन्न कक्षों में होने वाले संकुचन या शिथिलन को मिलाकर कार्डियक चक्र कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारी उच्छ्वास की वायु में O2 की मात्रा होती है। उच्छ्वास की वायु में O2 की मात्रा कितनी होती है? टीजीटी 2002 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला सोलह प्रतिशत होती है। उच्छ्वास का मतलब होता है जब हम श्वास छोड़ते हैं और अंतःश्वासन का मतलब होता है जब सांस अंदर लेते हैं। तो अगर आप उच्छ्वास और अंतःश्वसन के बारे में जानना चाहते हैं तो पूरी जानकारी मेरे चैनल में अपलोडेड है, तो आप जाकर के देख सकते हैं। वीडियो क्वेश्चन है, उच्छ्वास वायु में ऑक्सीजन का प्रतिशत है। देखिए क्वेश्चन घुमाकर पूछा गया है। ये क्वेश्चन पीजीटी 2004 में आया, फिर 2005 में आया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा सी, सोलह प्रतिशत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ह्यूमोरल प्रतिरक्षा किसके कारण होती है? ह्यूमोरल प्रतिरक्षा किसके कारण होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन कौन सा सही होगा?
आंसर सही होगा पहला,
बी लिम्फोसाइट्स ह्यूमोरल प्रतिरक्षा होती है। और ह्यूमोरल प्रतिरक्षा है क्या? तो एंटीबॉडी के द्वारा दिए जाने वाला प्रतिरक्षा जो होता है ह्यूमोरल प्रतिरक्षा कहलाता है।
यकृत की भक्षी कोशिकाएं कौन सी हैं? यकृत की यानी लीवर की भक्षी कोशिकाओं को बताना है, फैगोसाइट्स कोशिकाओं को बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये क्वेश्चन टीजीटी 2009 में पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा पहला, कुप्फर कोशिकाएं भक्षी कोशिकाएं होती हैं। बता दें कि इन कोशिकाओं के बारे में अधिक जानकारी के लिए मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। फिर भी थोड़ी सी जानकारी जल्दी से बता देते हैं कि यकृत में हिपैटिक कार्ड के बीच में खाली स्थान होता है। यकृत में जो हिपैटिक कार्ड होता है उसके बीच में खाली स्थान होता है जिसे हिपैटिक साइनोसाइट कहा जाता है। उस खाली स्थान को हिपैटिक साइनोसाइट कहा जाता है और यह एंडोथीलियम कोशिकाओं के द्वारा चारों तरफ से घिरा रहता है। जो साइनोसाइड होता है, जो खाली स्थान होता है, वो एंडोथीलियम कोशिकाओं के द्वारा चारों तरफ से घिरा रहता है और इसी पर कुप्फर कोशिकाएं पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुप्फर कोशिकाएं होती हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं। कुप्फर कोशिकाएं क्या होती हैं? आंसर सही होगा बी, यकृत की फैगोसाइट कोशिकाएं कुप्फर कोशिकाएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेसमेकर हृदय में क्या कार्य करता है? पेसमेकर जो होता है इसका हृदय में क्या कार्य होता है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये क्वेश्चन पीजीटी 2010 में पूछा गया और तीन साल बाद 2013 में फिर पूछा गया, दो बार प्रश्न पूछा गया। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पेसमेकर का हृदय में कार्य बताना है। ऑप्शन सही होगा पहला, हृदय स्पंदन प्रारंभ करना या आरंभ करना पेसमेकर का कार्य होता है। बता दें कि हृदय में स्पंदन को नियंत्रित तथा आरंभ करता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर में अधिकांश CO2 किस रूप में ले जाई जाती है? जो हमारा ब्लड होता है उसमें अधिकांश कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है वो किस रूप में ले जाई जाती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा पहला, बाइकार्बोनेट के रूप में ले जाई जाती है। तो मनुष्य के रुधिर में कार्बन डाइऑक्साइड का या CO2 का अधिकांश परिवहन बाइकार्बोनेट के रूप में होता है और बाइकार्बोनेट के द्वारा लगभग 70% CO2 का परिवहन होता है, 70%, और लगभग में 20 से 25% CO2 का परिवहन कार्बामिनो हीमोग्लोबिन के द्वारा होता है, जबकि केवल 7% CO2 का प्लाज्मा में घुली अवस्था में परिवहन होता है, प्लाज्मा में घुली अवस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोराइड आयन की अधिक मात्रा होती है किसमें? क्लोराइड आयन की किसमें अधिक मात्रा होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा डी, सभी सिराओं तथा एक धमनी में आरबीसी जो होती है उसमें क्लोराइड की अधिक मात्रा होती है। बताते चलें कि
CO2 परिवहन के दौरान ऑक्सीजन रहित रुधिर में क्लोराइड आयन प्लाज्मा से आरबीसी में चले जाते हैं। ऑक्सीजन रहित जो रुधिर होता है उसमें क्लोराइड जो आयन होते हैं वो प्लाज्मा से आरबीसी में चले जाते हैं और इसी घटना को क्लोराइड शिफ्ट कहा जाता है या हैमबर्गर घटना कहा जाता है। इसी घटना को क्या कहते हैं? क्लोराइड शिफ्ट या हैमबर्गर घटना कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैमबर्गर प्रक्रिया को कहा जाता है क्या? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा बी, क्लोराइड शिफ्ट कहा जाता है। हैमबर्गर प्रक्रिया को क्लोराइड शिफ्ट कहते हैं। मैंने बताया था कि जब CO2 के परिवहन के दौरान, यानी जो CO2 का परिवहन होता है उसके दौरान ऑक्सीजन रहित, यानी जिसमें ऑक्सीजन नहीं है, ऐसे रुधिर में क्लोराइड आयन प्लाज्मा से आरबीसी में चले जाते हैं। इसी घटना को हैमबर्गर घटना कहा जाता है या क्लोराइड शिफ्ट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोराइड शिफ्ट संबंधित है किससे? टीजीटी 2011 में पूछा गया। देखिए प्रश्न, तीन प्रश्न आ चुके हैं इस पर। क्लोराइड शिफ्ट संबंधित है किससे? तो ऑप्शन सही होगा बी, रक्त में CO2 परिवहन से संबंधित होता है क्लोराइड शिफ्ट, यानी क्लोराइड शिफ्ट रक्त में CO2 परिवहन से जुड़ा है और CO2 परिवहन के दौरान ऑक्सीजन रहित रुधिर में क्लोराइड आयन प्लाज्मा से आरबीसी में चले जाते हैं और इसी प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? हैमबर्गर घटना कहा जाता है। और इससे प्लाज्मा में जो बाइकार्बोनेट होते हैं और आरबीसी होते हैं, इसमें क्लोराइड आयनों का जमाव हो जाता है, इकट्ठा हो जाते हैं। वेनस हृदय पाया जाता है। वेनस हृदय किसमें पाया जाता है? आंसर होगा सी, वेनस हृदय मछली में पाया जाता है। द्विकोष्ठीय हृदय को वेनस हृदय कहा जाता है। द्विकोष्ठीय हृदय है तो उसे वेनस हृदय कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कोशिकाएं प्रतिरक्षण प्रणाली से संबंधित हैं? ऐसी कौन सी इसमें से कोशिकाएं हैं जो प्रतिरक्षा तंत्र से संबंधित हैं? ये प्रश्न पूछा गया है। आंसर सही होगा बी, लिम्फोसाइट्स की कोशिकाएं। यदि आप लोग प्रतिरक्षा तंत्र से संबंधित कोई भी जानकारी चाहते हैं तो मेरे चैनल में तीन वीडियो अपलोडेड हैं प्रतिरक्षा तंत्र पर, पूरी जानकारी दी हुई है, आप जाकर के डिटेल से समझ सकते हैं। थोड़ी सी जानकारी यहाँ पर लिम्फोसाइट्स के बारे में बता देते हैं। लिम्फोसाइट्स डब्ल्यूबीसी का प्रमुख अंग हैं, या कह लीजिए कि डब्ल्यूबीसी का प्रकार होते हैं, जो श्वेत रुधिर कणिकाएं होती हैं उनका प्रकार होते हैं। ये दो प्रकार की होती हैं, जो टी लिम्फोसाइट्स हैं ये कोशिका आधारित प्रतिरक्षा तंत्र होती हैं, और जो बी लिम्फोसाइट्स हैं ये एंटीबॉडी आधारित प्रतिरक्षा तंत्र होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस श्वेत रुधिराणु या श्वेत रक्ताणु में सेम के बीज जैसा केंद्रक पाया जाता है? ऐसा कौन सा डब्ल्यूबीसी होता है जिसमें सेम के बीज जैसा केंद्रक पाया जाता है? आंसर सही होगा बी, मोनोसाइट में सेम के बीज जैसा केंद्रक पाया जाता है। मोनोसाइट सबसे बड़ी श्वेत रुधिराणु होती है, जो मोनोसाइट्स होती है ये लार्जेस्ट ल्यूकोसाइट्स होती है और इनका केंद्रक सेम के बीज जैसा होता है, बीन जैसा होता है। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।